हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel veterinary medicine review में। दोस्तों, आज हम लोग carus laboratories के सभी प्रोडक्ट्स के बारे में देखने वाले हैं कि कौन-कौन से प्रोडक्ट हो हैं, उनका कहाँ-कहाँ उपयोग होता है, सारी जानकारी इस वीडियो में हम लोग देख लेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे, सबसे पहला प्रोडक्ट है वो है लैटिफर पाउडर। लैटिफर पाउडर जो है ये सैचरोमाइसिस सेरेबेसी का पाउडर है। इसे off feed, indigestion, acidosis, disturbed microflora, fat और एसएनएफ को इम्प्रूव करने के लिए, मिल्क के प्रोडक्शन को इंक्रीज करने के लिए आप अपने जानवर को दे सकते हैं। फिर है लैटिफर अल्ट्रा। इसको इन्फेक्शियस जो डायरिया होता है उसमें डिस्टर्ब माइक्रोफ्लोरा, मास्टाइटिस, इम्यूनिटी कमज़ोर हो, बार बार जानवर बीमार हो रहा है उसमें, काल्फ स्कॉर्स हो या फिर फैट एसएनएफ और मिल्क के प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने के लिए आप इसे अपने जानवर को दे सकते हैं। फिर है मीकोवेट इंजेक्शन। नर्वाइन प्रॉब्लम जितनी भी होती हैं, मतलब कि जो नसों में प्रॉब्लम होती है, लैमनेस, सुस्ती और खून की कमी, एनीमिया, कमजोरी, इनडाइजेशन, इन सभी में आप इस Mecovet injection को लगा सकते हैं। Mecovet XL injection, इस पर मैंने एक वीडियो किया है, उसका नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, आप वहां से पूरी वीडियो देख सकते हैं। इसे भी नसों की समस्याओं में दे दिया जाता है। खून की कमी है, सुस्ती है, कमज़ोरी है, वजन घट रहा है, इनडाइजेशन है, एनोरेक्सिया, इन सभी में Mecovet XL का बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलता है। फिर है मेटफॉस इंजेक्शन। ये मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, पाइका, कमज़ोरी, कीटोसिस, एनीमिया, प्रजनन क्षमता में कमी है और कमज़ोरी है, प्रजनन दर को बढ़ाने के लिए आप इस मेटफॉस इंजेक्शन को लगा सकते हैं। और जो जानवर काफ़ी टाइम से बीमार है उसको भी लगाएंगे तो बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। फिर है डोजलिव इंजेक्शन। डोजलिव इंजेक्शन जो है इसको भूख आपके जानवर को न लग रहा हो उसमें, फैटी लीवर है, हेपेटाइटिस है, तनाव है, या फिर तुरंत शक्ति की कमी अगर आप जानवर के शरीर में है और तुरंत उसको शक्ति चाहिए तो आप तो भी आप इसे लगा सकते हैं, बढ़िया रिजल्ट देता है। फिर है डोजलिव सिरप। भूख न लगना, fatty liver, ketosis, hepatitis, liver की सभी समस्याओं में इसका बढ़िया रिजल्ट है। इन्वायरमेंटल स्ट्रेस है, इन सभी में आप इसे दे सकते हैं। फिर है डोजलिव फोर्ट। ये भी भूख नहीं लग रहा हो, फैटी लीवर हो, कीटोसिस, हेपेटाइटिस, टॉक्सिसिटी लीवर में और लीवर की सभी समस्याओं में आप इसे दे सकते हैं। और इन्वायरमेंटल स्ट्रेस, तनाव, सभी सभी प्रकार के स्ट्रेस में आप इसे अपने जानवर को पिला सकते हैं। ये डोजलिप जो है उससे दुगना काम करता है, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट इसका है। फिर है कोल एल सिरप।
कोलेल जो सिरप है इसको पॉइजनिंग में इम्पैक्शन है, ब्लॉट है, टिम्पनी है, मतलब गैस, अफरा, पेट बंद, इन सभी में इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है। और कोल सिरप है, ये भी डायरिया, अपच, एसिडोसिस में बढ़िया रिजल्ट देता है। कोल टैबलेट है, ये भी डायरिया, अपच, एसिडोसिस में बहुत ही बढ़िया काम करता है। Kol L two X syrup है, नया है, ये भी पॉइजनिंग, पेट बंद, अफरा, गैस, अपच, इसमें दुगनी स्पीड से जितने जल्दी कोलेल है उससे कहीं ज़्यादा तेज़ ये काम करता है कोल एल टू एक्स। फिर है डिकेड मानस, ये मिल्क फीवर से बचाता है। बच्चा देने के बाद आने वाली जो समस्याएं हैं, जैसे जेर अटक जाना, बच्चा फंस जाना, थनैला, गर्भाशय में सूजन, कीटोसिस और जितने भी समस्याएं आती हैं उन सभी में इसका बढ़िया रिजल्ट है। दूध बढ़ा देगा, ड्राई मैटर के इंटेक को बढ़ा देगा, कंजप्शन रेट को भी बढ़ा देगा। बहुत ही शानदार रिजल्ट है डिकेड माइनस का। फिर है ऑर्ट काल्फ, ये डिहाइड्रेशन की प्रॉब्लम है, उसमें <clears throat> आप अपने जानवर को इसे पिला सकते हैं, जो काल्फ है उसके लिए आता है स्पेशल। और जैसे डायरिया हो गया, दस्त बार बार आ रहा है जानवर को <clears throat> तो उसमें आप दे सकते हैं। या फिर स्ट्रेस से किसी भी तरह से अगर आपके जानवर को रिहाइड्रेट करना है तो आप इस ऑर्ट काल्फ को अपने जानवर को दे सकते हैं। फिर है ऑर्ट लार्ज, ये बड़े जानवरों के लिए है। अगर वो जानवर और डिहाइड्रेट हो गया है तो जैसे डायरिया है या फिर किसी भी स्ट्रेस कंडीशन में, या फिर heat stress, calving stress, transporting stress से जानवर में अगर जैसे वो उसको रिहाइड्रेट करना है तो आप इसे देंगे, बहुत ही शानदार रिजल्ट है इसका। फिर है समृद्धि गोल्ड पाउडर, ये फर्टिलिटी को बढ़ा देगा, प्रेगनेंसी जो है प्रेग्नेंट जानवर है उसके लिए बहुत ही शानदार रिजल्ट है इसका। और कंसेप्शन रेट को बढ़ाएगा, वजन बढ़ाएगा, पाचन क्षमता बढ़ा देगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी ये बढ़ा देता है, जानवर बार बार बीमार नहीं पड़ेगा। दूध में फैट और एसएनएफ के परसेंटेज को भी बढ़ाने में बढ़िया रिजल्ट देता है। फिर है बोवीमिन बी मिनरल मिक्सचर, यह भी फर्टिलिटी को इम्प्रूव करता है, दूध बढ़ाता है, जल्दी से ग्रोथ के लिए, वज़न बढ़ाने के लिए आप अपने जानवर को इसे दे सकते हैं, बहुत ही बढ़िया काम करता है। Mecovet XL सिरप है, ये दुर्बलता है आपके जानवर के शरीर में, कमजोरी है, ज़्यादा समय किसी बीमारी से जानवर ग्रस्त है तो उसे जल्दी रिकवर करने में ये सहायक है। इसे आप पिलाएंगे तो वो जल्दी से रिकवर कर जाएगा उस बीमारी से। लंगड़ाना ने लंगड़ा के चले जानवर उसमें, या फिर बैठ जाए, एकदम से बैठ जाए, उठ ना पाए, उसमें भी आप इसे दे सकते हैं। फिर है बोवी बेस्ट एच, थन गादी लेवटी को बढ़ाने के लिए, दूध बढ़ाने के लिए, थन से दूध टपक रहा हो उसके लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए, मास्टाइटिस से जल्दी रिकवर करने के लिए विटामिन एच का लिक्विड है, बहुत ही बढ़िया इसका रिजल्ट है। फिर है बोवी चार्ज सिरप, ये ब्लड में ग्लूकोज के लेवल को मेंटेन करता है और ये एनर्जी बूस्टर है।
बोवी चार्ज कीटोसिस है, निगेटिव एनर्जी बैलेंस है, भूख बढ़ाए, तुरंत आवश्यक ऊर्जा की कमी को यह पूरा कर देता है। इसके बाद में है कैलपॉन्ड जेल, ये मिल्क फीवर से बचाता है, दूध बढ़ाता है। इन दोनों में इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है कैलपॉन्ड जेल का। बोवीमिन जीएल ये जो आता है ये सिरप, ये कंसेप्शन रेट को बढ़ा देगा, थनैला से बचाएगा, यूट्राइन में इन्फेक्शन है, गर्भाशय में इन्फेक्शन है, उसके लिए भी आप इसे दे सकते हैं। अगर समय से जानवर हीट में भी नहीं आ रहा है तो भी ये काम करता है। और कैलपॉन्ड पाउडर है ये दूध बढ़ाने के लिए, मिल्क फीवर से बचाने के लिए, कैल्शियम की कमी, हड्डियों में कमजोरी या फिर प्रॉपर ग्रोथ के लिए आप इसे अपने जानवर को दे सकते हैं। इसके बाद में है हर्गोवेट सिरप, ये यूट्राइन क्लीनर है, यानी जेर अटक जाए या फिर बच्चा देने के बाद गर्भाशय की सफाई के लिए आप इसे देते हैं। और जानवर अगर बार बार रिपीट कर रहा हो तो अगर यूट्राइन को साफ़ करना है तो उसके लिए भी आप इसे दे सकते हैं। और बच्चा देने के बाद में गर्भाशय की पूर्व अवस्था में लाने के लिए भी ये बहुत ही ज़्यादा कारगर है। फिर है बोविमिन बी अल्ट्रा, ये भी पाउडर जो है ये प्रजनन क्षमता बढ़ाता है, इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, बार बार बीमार जानवर ना हो इसके इसको सुनिश्चित करता है। ग्रोथ करने में, ग्रोथ में इसका बढ़िया रिजल्ट है और दूध बढ़ाने में भी एक नंबर का रिजल्ट है इसका। फिर है समृद्धि, ये ग्लाइसिन चिलेटेड जो पाउडर है ये दूध बढ़ाने के लिए, रिप्रोडक्टिव परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए, काल्फ के वजन को बढ़ाने के लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए इसका बहुत ही बढ़िया रिजल्ट है। और गैलेक्टोगोग पाउडर है ये दूध बढ़ाने, दूध उतारने के लिए स्पेशल, आप जैसे दूध आपका जानवर नहीं छोड़ रहा है तो उसमें आप दीजिए तो दूध छोड़ने लगेगा। फैट एस एन एफ के परसेंटेज को बढ़ा देगा और शरीर के ओवरऑल ग्रोथ को भी ये मेंटेन करके रखता है। फिर है कैरोफिक्स ट्वेंटी वन सिरप, ये जानवर आसानी से बच्चा पैदा हो जाएगा अगर इसे पिलाओगे, ये सुनिश्चित करेगा। दूध बढ़ाने में सहायक है, निगेटिव एनर्जी बैलेंस नहीं होने देगा आपके जानवर के शरीर में, रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी ये बढ़ाता है। फिर है मीडोकैरस इंजेक्शन, ये बबेसियोसिस और एनाप्लाज्मोसिस में बढ़िया रिजल्ट है इसका। फिर है हैवी मैक्स ओएक्स, हैवी मैक ओएक्स टैबलेट, पेट के अंदर के सभी परजीवी, round worm, lung worm, tape worm, heart worm सभी को खत्म करेगा। हैवी मैक एल ए है, आइवरमेक्टिन इंजेक्शन है, पेट के अंदर और शरीर के बाहर जितने भी बाह्य परजीवी होते हैं उन सभी को ये खत्म कर देगा। कोई भी चर्म रोग है उसमें भी इसका बढ़िया रिजल्ट मिलता है। हैवी मैक प्लस तीस एम एल का ये सिरप आता है, ये भी अंतः परजीवी नाशक है। काल्फ और जो छोटे जानवर हैं उनमें जैसे पेट में कीड़े हैं उसके लिए आप दे सकते हैं। हैवी मैक एल वी आर, ये भी लिवर फ्लूक जो इंडो पैरासाइट पैरासिसाइड है उनको और जी आई राउंड वॉर्म है, लंग वॉर्म है, टिक्स हैं, माइट्स हैं, मैगट्स हैं, और मतलब शरीर के अंदर बाहर जितने भी परजीवी हैं उनको ये ख़त्म कर देता है। फिर है फ्लॉक्सीवेट इंजेक्शन, ये दर्द, सूजन, बुखार, मास्टाइटिस, इन सभी में बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देता है। या फिर फ्लुनिक्सिन मेग्लुमिन है। फिर है मेलॉक्सी वेट बीस, ये दर्द, बुखार, सूजन में भी काम करता है यही। कारपेट इंजेक्शन ये भी है, ये भी दर्द, सूजन, मैस्टाइटिस और रेस्पिरेटरी डिजीज, मतलब जिस वो सूजन हो जाएगा चाहे जहाँ, आप उसमें इसे लगा सकते हैं। फिर मेलॉक्सीवेट पीएम है, बुखार है आपके जानवर को, दर्द, सूजन, इसमें आप इसे लगा सकते हैं। फिर है Soxurine Injection, इस पर एक स्पेशल वीडियो है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, Soxurine Injection का, जो इस पर मैंने वीडियो किया है। और इसको अगर आपका जानवर जो है उसका बच्चा फंस जाए पेट में, उसके लिए गर्भाशय बाहर आ रहा हो, प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस है और यूट्राइन टॉर्शन है, कंट्रोल्ड काल्विंग करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए आप इसे लगा सकते हैं। और एर्गोवेट इंजेक्शन है, ये सब सब इन्वोल्यूशन है और रिटेंशन ऑफ फैटल मेम्ब्रेन है और ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है और एबॉर्शन हो गया है और यूट्राइन में इन्फेक्शन है या फिर प्रोलैप्स जो है वो प्रोलैप्स ऑफ यूट्रस मतलब बच्चा वो बच्चेदानी बाहर आ रही है, तो उसमें आप इसे लगा सकते हैं एर्गोवेट इंजेक्शन को। फिर है वेटसेफ टैजो इंजेक्शन, इसको मास्टाइटिस, मैट्राइटिस, पायोमेट्रा और ब्रोंचियो निमोनिया और यूट्राइन यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, पोस्ट ऑपरेटिव मतलब कहीं पे घाव है उसमें, या फिर बैक्टीरियल कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है उसमें आप इसे लगा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया काम करेगा। फिर जॉक्सिकोरस इंजेक्शन है, यह भी क्लिनिकल और सब क्लिनिकल मैस्टाइटिस में इसका बहुत ही शानदार रिजल्ट है। इसके बाद में है E M C fort injection, ये soft tissue infection, mastitis, wound infection, R T I और जी आई ट्रैक्ट इन्फेक्शन है और जितने भी इन्फेक्शंस होते हैं उन सभी में इसका बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। वेटसेफ्ट एक्सेल है, H S, pneumonia, endometritis, metritis और सभी इन्फेक्शियस डिजीज़ में इसका बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। कैपोफार्म इंजेक्शन है, ये बोविन में और रेस्पिरेटरी डिजीज़ है, H S pneumonia, uterine infection है, मेट्राइटिस, रिटेंशन ऑफ प्लेसेंटा और रिड्यूस्ड कंसेप्शन रेट और जितने भी इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं उसमें आप इसे लगा सकते हैं। वेटसेप्ट इंजेक्शन है, यह भी है H S, pneumonia, mastitis, metritis, fever और सभी इन्फेक्शियस डिजीज़ में इसे आप लगा सकते हैं। और इनरोकैरस है, ये भी इनरोफ्लॉक्सासिन है, pneumonia, bronchopneumonia, H S, mastitis, metritis, endometritis और जीआई ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, माइकोप्लाज्मा इन्फेक्शन है, मतलब जितने भी इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं उन सभी में आप इसे लगा सकते हैं। फिर एसॉर्ड इंजेक्शन है, बुसरलिन इंजेक्शन, ये गर्मी में लाने के लिए बार बार रिपीट हो रहा है जानवर, कंसेप्शन जो है और साइलेंट हीट है, और कंसेप्शन रेट को इम्प्रूव करना है तो इसमें इसका बढ़िया रिजल्ट मिलता है। जोलकॉल इंजेक्शन है क्लोप्रोस्टोनॉल, गर्मी में लाने के लिए, बच्चेदानी का मुंह खोलने के लिए, control parturition, abortion, silent heat, इन सभी में आप इसे लगा सकते हैं, बढ़िया रिजल्ट है इसका। इसके बाद में है Carus T B F P ultra, ये माइकोटॉक्सिन्स को ख़त्म करता है, 20 किलो का बैग आता है, इससे अगर आप खिलाएंगे तो आपका जानवर बीमार जल्दी नहीं पड़ेगा। और कैरस के कई सारे फीड आते हैं, जैसे कैरस आर एच एफ है आपका, दूध बढ़ाने के लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने के लिए, तनाव कम करने के लिए, रूमेन के माइक्रोफ्लोरा को बढ़ाने के लिए, फाइबर के डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए आप इसे दे सकते हैं। 5 किलो का ये पैक आता है। इसके बाद में है कैरस ओ टी एम, प्रजनन दर को बढ़ाएगा, रोगों से बचाएगा, दूध बढ़ाएगा, खुर सींग की स्वास्थ्य को मेंटेन कर देगा, चमकदार बनाएगा, शरीर की विकास दर को बढ़ाने के लिए, ड्राई मैटर को, ड्राई मैटर इनटेक को बढ़ाने के लिए, तनाव कम करने के लिए आप इसे दे सकते हैं। कैरस टी एम प्लस 25 किलो का यह पैकेट आता है। जानवर को बराबर टाइम से हीट में नहीं आ रहा हुआ आपका जानवर, प्रजनन क्षमता कमज़ोर है उसकी, रिपीट कर रहा है बार बार, दूध बढ़ाने के लिए इसे आप दे सकते हैं। बीमार जानवर ना हो इसके लिए भी दे सकते हैं, रोग प्रतिरोधक क्षमता को ये बढ़ा देगा। कैरस टी एम प्लेन वाला जो है ये, ये भी वही सब जो मैं ऊपर बताया है टी एम प्लस में, वही सब काम करता है ये भी। Carus T M V plus, ये मिनरल मिक्सचर है, ये फीड है, है आपका, प्रजनन क्षमता बढ़ाएगा, दूध बढ़ाएगा, स्वास्थ्य को मेंटेन कर देगा, बीमार होने से बचाएगा। ये भी 25 किलो का पैक आता है। Carus C T M plus आता है, 25 किलो का ये भी है, प्रजनन क्षमता बढ़ाता है, दूध बढ़ाता है, स्वास्थ्य को मेंटेन करता है, बीमारी नहीं आने देता, बीमार होने से बचाता है। कैरस बुल प्रीमिक्स है, यह भी है, प्रजनन क्षमता बढ़ा देता है, दूध बढ़ाता है, स्वास्थ्य मेंटेन रखेगा, बीमार होने से बचाएगा। कैरस बफर है, रूमेन के पीएच को मेंटेन रखता है, टॉक्सिन से बचाता है, पाचन क्षमता को बढ़ाता है, भूख बढ़ाता है, फैटी लीवर की समस्या नहीं आने देता। कैरस पी एम एम है, आपका दूध बढ़ाने, प्रजनन क्षमता बढ़ाए, कटिया बचिया का वजन बढ़ाए, जल्दी तैयार करे, यह भी 25 किलो के पैक में आता है। कैरस सी एम बी बी, ये प्रजनन दर बढ़ाता है, दूध बढ़ाता है, बीमार होने से बचाता है, ओवरऑल ग्रोथ को भी ये मेंटेन कर देता है। कैरस टी एम वी है, वही है, प्रजनन क्षमता बढ़ा देता है, दूध बढ़ाता है, बीमार होने से बचाता है जानवर को। कैरस टी बी एफ पी है, ये भी है बराबर ग्रोथ के लिए, शरीर में एनर्जी की पूर्ति के लिए, डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए, पाचन क्षमता को बढ़ाने के लिए।
जैक्सॉट इंजेक्शन है, ये शरीर के अंदर से कहीं से भी अगर खून बह रहा हो, मतलब बाहर आ रहा है खून, तो खून को रोकने के लिए आप इस इंजेक्शन को लगाओगे, जैक्सॉट इंजेक्शन। और बोविमिन जीएल टैबलेट आता है, ये गर्मी में नहीं आ रहा है जानवर, और उसके कंसेप्शन रेट को बढ़ाने के लिए, प्रजनन क्षमता को बढ़ाने के लिए, प्रजनन दर को बढ़ाने के लिए आप इस बोलस को दे सकते हैं।
तो यही था वीडियो, कैसी लगी है वीडियो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए हो तो लाइक कीजिएगा, और अगर वीडियो जेन्युइन और इन्फॉर्मेटिव लगी अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।
दोस्तों आप लोगों में से जिन भी लोगों ने अभी तक इस टेलीग्राम चैनल को नहीं ज्वाइन किया है तो प्लीज़ ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपके नॉलेज की बहुत सारी चीज़ें शेयर करता रहता हूँ। जैसे कुछ पीडीएफ हो गए, कुछ पिक्चर्स हो गए, दवाइयों की जानकारी आपको यहाँ पे मिलती रहती है। तो अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर आप टेलीग्राम पे जाएंगे तो वहाँ पे आप इस जो चैनल का नाम है उसी नाम से है, Veterinary Medicine Review करके अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ये चैनल मिल जाएगा। यही देख लीजिए, यही चैनल है।